एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. Bharat को आज़ादी 1947 15 अगस्त में तो मिल गया, लेकिन इस देश को चलाने के लिए एक संविधान जरूरत था। उस वक्त भारत का तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, मोहनदास करमचंद गांधी जी, सरदार भाई पटेल जी और बाकी नेशनल लीडर का मन में ये टेंशन आ गया, देश को कैसे चलाना है और देश का कानून कैसे बनाना है। इसीलिए कांग्रेस लीडर को मजबूर होकर डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को भारत का पार्लियामेंट का अंदर चुन कर भेजना पड़ा। बाबा साहेब अंबेडकर ऐसे एक व्यक्तित्व थे जिसका दिमाग, जिसका ज्ञान पूरा विश्व को पता था। भारत का लीडर संविधान लिखने के लिए उस वक्त का लीडर को उतना ताकत नहीं था या नॉलेज नहीं था, इसलिए मजबूर होकर बाबा साहेब अंबेडकर को संविधान सभा में कांग्रेस को भेजना पड़ा था। हम जब बाबा साहेब अंबेडकर के पार्लियामेंट्री डिबेट को खंगालते हैं और उनका द्वारा लिखा गया राइटिंग एंड स्पीचेस को देखते हैं तो ये पता चलता है कितना कठिनाई से बाबा साहेब अंबेडकर को पार्लियामेंट सदन में जाना पड़ा था और कैसे उस वक्त का नेशनल लीडर जैसे मोहनदास करमचंद गांधी जी, सरदार भाई पटेल जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने सताते थे और उन्हें हर इलेक्शन में कैसे हराते थे। फिर भी इन लोगों को मजबूर होकर डॉक्टर अंबेडकर को कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में क्यों लेना पड़ा? क्योंकि संविधान लिखने के लिए भारतवर्ष में और ऐसा कोई व्यक्ति भी नहीं थे। बाबा साहेब अंबेडकर को छोड़ दे तो भारतवर्ष में संविधान लिखने के लिए किसी का पास हिम्मत नहीं था और ज्ञान नहीं था। इसीलिए इन लोगों को डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को मजबूरी होकर कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में लेना पड़ा था। बहुत सारे विद्वान ये कहते हैं डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर संविधान नहीं लिखे हैं, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर संविधान कॉपी पेस्ट किए हैं। हम जब संविधान सभा को जानने के लिए कोशिश किए तो यहाँ एविडेंस ये मिलता है, बाबा साहेब अंबेडकर जो भी संविधान लिखते थे इनको वहाँ चर्चा हुआ करता था, डिबेट होता था और डिबेट में बहुत सारे प्रश्न आया करता था और उनको फिर बाबा साहेब अंबेडकर जवाब दिया करते थे। इनसे ये पता चलता है कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने ही भारत का संविधान लिखे।
भारत का संविधान का एक शब्द आता है प्रियम्बल। प्रियम्बल में Baba Saheb Ambedkar we the people of India लिखते हैं। जब डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर संविधान बनाते हैं, प्रियम्बल में we the people of India शब्द यूज़ करते हैं। उसी वक्त, उस वक्त का लीडर उन्हें ऑब्जेक्शन करते हैं। बाबा साहेब अंबेडकर पार्लियामेंट्री डिबेट में इनको काटते हैं। आज भारत का संविधान का प्रियम्बल में we the people of India लिखा हुआ है। इसीलिए ये भारत का democracy by the people, of the people, for the people है। आज जो भी सियासी पॉलिटिकल पार्टी लोगों को ही डरता है, क्योंकि पाँच साल के बाद एक बार इन लोगों को लोगों का सामने हाथ जोड़कर खड़ा होना पड़ता है। जितने भी रसूखदार नेता होना क्यों, भारत का प्राइम मिनिस्टर होना क्यों, या भारत का जो भी पोस्ट होना क्यों, इलेक्शन में वो खड़ा हो गया मतलब हाथ जोड़कर लोगों का सामने गिड़गिड़ाना पड़ता है। ये किसका दया है? ये सिर्फ ही सिर्फ डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का दया है। बाबा साहेब अंबेडकर ये जानते थे, ये देश का सर्वोच्च क्षमता लोगों का हाथ में दे देना चाहिए। लोगों का हाथ में दिया गया तो कोई उन्हें एक्सप्लोटेशन नहीं करेगा, कोई भी भारत का सिटीजन को अनइक्वालिटी नहीं करेगा, कोई भी हुक्मरान डिक्टेटरशिप बन नहीं पाएगा। जब चाहे लोग हुक्मरान को उखाड़ कर फेंकेंगे और बदलने की ताकत रहेगा। इसीलिए आप देखेंगे तो आर्टिकल पाँच से आर्टिकल बारह तक जो सिटीजनशिप आता है चैप्टर फोर में, बाबा साहेब अंबेडकर वहाँ संविधान में भारतीय सिटीजन को क्षमता दे देते हैं। आज भारत का संविधान का preamble we the people of India से शुरू होकर लोगों का मान बढ़ाया है, लोगों को सोवरेंटी पावर मिल गया है। सिटीजन आज भारत का सर्वेसर्वा है। जो भी लीडर आ जाता है, शासन का गद्दी में बैठता है, सिर्फ पाँच साल के लिए बैठता है। पाँच साल खत्म तो उनका ताकत खत्म, यानी पाँच साल के बाद फिर दोबारा उन्हें लोगों का सामने आकर हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाना पड़ता है। जब लोग चाहें तो उन्हें वोट दे के राजा बनाएँगे, नहीं चाहेंगे तो उन्हें निकाल कर फेंक देंगे। ऐसे ताकत भारतीयों को डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर दे दिए हैं। क्या आज हम जानते हैं बाबा साहेब अंबेडकर कौन है? बाबा साहेब अंबेडकर भारत का मसीहा और भारत का भाग्य विधाता है। आज बाबा साहेब अंबेडकर नहीं होते तो भारतवर्ष में कॉमन पीपल का पास कोई भी ताकत नहीं होता। कॉमन सिटीजन का पास हुक्मरान हाथ जोड़ के खड़ा नहीं होते। आज भारतवर्ष we the people of India से चलता है। भारत का शासन और प्रशासन भारत का लोगों का टैक्स से चलता है। इसीलिए प्रियम्बल का पहला शब्द we the people of India हुआ। उस वक्त का लीडर ये सोचते थे, भारत का पहला शब्द प्रियम्बल में we the people of India ना लिखकर कोई भगवान के नाम पर लिखने के लिए बाबा साहेब अंबेडकर को प्रेशर डाला गया था, लेकिन बाबा साहेब अंबेडकर Democracy का माहिर थे और दुनिया का हर कोई संविधान को वो जानते थे और भारत का फ्लोरा और फोना को वो समझते थे। इसीलिए बाबा साहेब अंबेडकर प्रियम्बुल में we the people of India लिखे हैं। इनका महत्व आप लोग समझ जाइए। आज we the people of India के कारण आज आप सब लोग राजा है। आज इस भारतवर्ष में आज़ादी का साथ जी रहे हैं। जितना बड़ा रुसकदार होना क्यों, जितना बड़ा हुक्मरान होना क्यों, पाँच साल में एक बार वो आपका पास आके गिड़गिड़ना पड़ता है, घुटने के बलबूते पर खड़ा होना पड़ता है। कैसे है बाबा साहेब अंबेडकर आपको पता चल गया। इसीलिए बाबा साहेब अंबेडकर भारत का मसीहा है, मॉडर्न इंडिया का आर्किटेक्चर है। एक ही शब्द का मीनिंग शायद आप सब लोग को पता हो गया। ये है we the people of India. Thank you. आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि मैं आने वाला कल भारत का संविधान का हर एक एक शब्द को आप लोगों का सामने विश्लेषण करूं। भारत का संविधान हमारा सबसे बड़ा ग्रंथ है और इनको समझना हर कोई सिटीजन का सिटीजन के लिए इम्पोर्टेंट है। साथियों, आप देख रहे हैं voice of the people and voice of Bahujan. आपका सहयोग से ये voice of the people, voice of Bahujan आगे बढ़ेगा। आप इनको सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारा वीडियो आपका पास तुरंत आ जाएगा। Thank you.